गुड मॉर्निंग बच्चों। जनरल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में आप सभी बच्चों का स्वागत है। बच्चों, जनरल इंजीनियरिंग में हम सिविल पोर्शन पे चर्चा कर रहे थे, सिविल इंजीनियरिंग भाग को देख रहे थे। मैंने आपको बताया था कि जो आपको दो पार्ट में पढ़ना है, एक इलेक्ट्रिकल का पार्ट होगा, एक सिविल का पार्ट होगा। सिविल के पोर्शन को हम लेकर लगातार आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं बच्चों। तो अब तक हमारी यूनिट फर्स्ट ख़त्म हो चुकी है। आज जो होगा सिविल में बच्चों, ये आपकी यूनिट नंबर टू पे हम चर्चा करेंगे। तो यूनिट टू जो है बच्चों, वो कौन सा है चैप्टर का नाम आपका? फाउंडेशन इंजीनियरिंग। कौन सा है? फाउंडेशन, ठीक है, फाउंडेशन। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। ये यूनिट बच्चों टू है, ठीक है। अर्थात नींव क्या होता है, नींव के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करना है। चलिए आपको इसको पहले समझते हैं। देखिए बच्चों, आपको पास फिगर दिख रहा होगा स्क्रीन पे आपके पास, ठीक है। यहाँ पे देखिए सिविल इंजीनियरिंग का वर्क चल रहा है, फाउंडेशन पे ही वर्क चल रहा है। यहाँ पे मैन पावर आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। इंजीनियर जो है मैन मैन पावर को निर्देशित करते हैं, जैसे ए स्ट्रक्चर के ड्राइंग के अकॉर्डिंग तो वो, वो काम करवाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए फाउंडेशन का ही काम यहाँ पे दिख रहा है बच्चों। तो चलिए हम समझते हैं फाउंडेशन आखिर होता क्या है, नींव क्या होता है, ठीक है। देखिए बच्चों, किसी भी स्ट्रक्चर को खड़ा करने का जो मेन कंपोनेंट होता है वो क्या होता है, नींव होता है, ठीक है। किसी भी स्ट्रक्चर को, किसी भी संरचना को या किसी भी भवन, मान लीजिए भवन है तो भवन बनाना है, तो भवन को बनाने के लिए हमें जो मेन महत्वपूर्ण घटक होता है दो होते हैं, ठीक है। एक सुपर स्ट्रक्चर या आप एक कह सकते हैं सब स्ट्रक्चर और एक कह सकते हैं सुपर स्ट्रक्चर, ठीक है। अब जो सब स्ट्रक्चर है ये इसके अंतर्गत बच्चों क्या आता है, हमारा नींव आता है, ठीक है। ये हमें दिखाई तो नहीं देता है बच्चों, ठीक है, लेकिन जो समस्त संरचना है उन समस्त संरचना के भार को अपने ऊपर वहन करता है, कैरी वे करता है, ठीक है। कहने का मतलब बच्चों अगर हम बात करें तो ये जो नींव है, फाउंडेशन है, यह किसी भी संरचना के लिए मेन महत्वपूर्ण घटक है, मेन आधार है, मेन बेस है, जिससे कि समस्त संरचना के भार को अपने ऊपर वहन करता है। स्ट्रक्चर पर आने वाले समस्त लोड को वो बीम के माध्यम से, कॉलम के माध्यम से जितना भी लोड आ रहा है वो समस्त लोड जो है ये नींव अपने ऊपर लेता है और ये फाइनली जो है फिर ये ट्रांसमिट कर देता है। नींव कहाँ पे ट्रांसमिट कर देता है, सोयल पे ट्रांसमिट कर देता है। जैसे आप देखिए इसमें फिगर में आप देख रहे हैं बच्चे, ये ये आपका स्ट्रक्चर के माध्यम से आने वाले लोड, ऐसे जो है स्ट्रक्चर पे आने वाला जो लोड होगा बच्चों, यहाँ से के थ्रू आएगा, ठीक है। और फाइनली जो है ये फाउंडेशन जो है ये लोड को बियर कर रहा है और ये फिर जो है लास्ट में कहाँ पे ट्रांसमिट हो जाता है, ये सोयल जो आपको दिख रही होंगी, ये सोयल सब सोयल पे ट्रांसमिट कर देता है। समझ में आ गया होगा I think कि जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर को खड़ा करने के लिए मेन महत्वपूर्ण भूमिका में नींव होता है। अपने ऊपर आने वाले समस्त भार को नींव जो है नींव अपने ऊपर लेता है और ये फाइनली जो है ट्रांसमिट करता है किस पे, सब सोयल पे ट्रांसमिट करता है, ठीक है बच्चों। और ये जो अब जो नींव बनाई जाती है बच्चों, वो डिपेंड करता है वहाँ पे कि सोयल के बारे में, वहाँ की मृदा कैसी है, उसके आधार पे जो है नींव हम तैयार करते हैं कि वहाँ पे हमें सैलो फाउंडेशन देना है या डीप फाउंडेशन देना है, ठीक है बच्चों, कि मतलब उथली नींव या गहरी नींव देना है। अब अगर हम बात करें कि types of foundation, types of foundation की अगर हम बात करें बच्चों, टाइप्स ऑफ फाउंडेशन की बात करें तो ये दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? एक तो होता है बच्चों, एक तो होता है आपको सैलो फाउंडेशन, सैलो फाउंडेशन, ठीक है, और दूसरा होता है बच्चों डीप फाउंडेशन, डीप फाउंडेशन मतलब उथली नींव और गहरी नींव। तो उथली नींव और गहरी नींव ये डिपेंड करता है किस पे, कि वहाँ के जो स्ट्रक्चर पे आने वाला लोड है वो कितना लोड है उसका एनालिसिस करके, और जिस साइट पे काम हो रहा है, मतलब जिस जगह बिल्डिंग खड़ी की जा रही है, जिस स्थल पर निर्माण कार्य चल रहा है, वहाँ की मृदा कैसी है, ठीक है, अर्थात बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल पे डिपेंड करेगा, बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल पे डिपेंड करेगा, बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल पे डिपेंड करेगा, ठीक है, मृदा की धारण क्षमता पे डिपेंड करेगा। इसके आधार पे ही हम जो है डिसाइड करते हैं, सेलेक्ट करते हैं कि हमें जो है कौन सा फाउंडेशन बनाना है, कौन सा फाउंडेशन जो है बनाना है, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से हम जो है ये सेलेक्ट करते हैं कि हमें कौन सा फाउंडेशन जो है बनाना है, उसके आधार पे ही हम डिसाइड करते हैं, ठीक है बच्चों। अब हम आपको दिखा रहे हैं कि इसमें आपको बच्चों देखिए, ठीक है बच्चों, देखिए ये जो मैं अभी आपको बता रहा था कि फाउंडेशन क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। तो आप ये सारी चीज़ें समझ गए होंगे। मैंने आपको बताया कि किस पे डिपेंड करेगा, बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल पे डिपेंड करेगा। बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल जो है धारण क्षमता दो प्रकार से निर्धारित की जाती है बच्चों। एक तो होता है अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी और एक होता है सेफ बियरिंग कैपेसिटी। देखिए जो आपको यहाँ पे शॉर्ट मैंने नाम लिखा है तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए लिख के दिखाया है कि अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी और सेफ बियरिंग कैपेसिटी, ठीक है। तो भार का वह अधिकतम मान जो मृदा विफल होने से पूर्व वहन कर लेती है, मतलब जो स्ट्रक्चर पे जो ऐसा लोड जिस पर जो मृदा क्या करेगी, लेने से पहले ही मृदा विफल होने से पूर्व जो है क्या कर लेगी, वो वहन कैरी वे कर सकती है, वो अल्टीमेट बियरिंग कहलाती है। और वह अधिकतम भार जो मृदा विफल होने से, देखिए यहाँ पे जो बच्चों की वह अधिकतम भार जो विफल होने से पूर्व वहन कर ले, अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी है और सेफ बियरिंग कैपेसिटी, ये बच्चों यह जो है सेफ बियरिंग कैपेसिटी को हम चरम धारण क्षमता मतलब अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी में फैक्टर ऑफ सेफ्टी से हम भाग करके हम सुरक्षित भार धारण क्षमता मतलब जिस पे मृदा जो है विफल ना हो, लोड को अपने स्ट्रक्चर पे आने वाले लोड को वहन कर सके, वो कहलाता है बच्चों क्या, सेफ बियरिंग कैपेसिटी। ध्यान रखिएगा यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके क्या बन सकता है बच्चों, ध्यान रखिएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका ये बन सकता है कि फैक्टर ऑफ सेफ्टी, जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो कितना होता है सोयल का, तो तीन से पाँच के बीच में लिया जाता है। फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो है कितना लिया जाता है, तीन से पाँच के बीच में लिया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि जो सोयल पे ही डिपेंड करेगा, ठीक है, कौन सी फाउंडेशन बनाना है वो किस पे डिपेंड करेगा, सोयल पे ही डिपेंड करता है। देखिए इसमें जो है आपको क्या क्या करना होगा बच्चों कि जो टाइप्स ऑफ सोयल है, प्राय मोटे कण वाले जो मृदा है उसकी धारण क्षमता ससंजन मृदाओं की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है। मृदा की जो, जो प्रायः मोटे कण वाली जो है, जो बड़े साइज की जो सोयल होती है उसकी तो जो धारण क्षमता होगी, ठीक है, वो बच्चों क्या होती है, वो कोहेसिव सोयल जो होती है, कोहेसिव सोयल मतलब ससंजक मृदा, नॉन कोहेसिव मतलब असंजक मृदा, ससंजनहीन मृदा, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए प्रायः मोटे कणों वाली मृदा की धारण क्षमता ससंजन मृदाओं की अपेक्षा अधिक होती है। तो ये जो मोटे कण वाली मृदा है इसको हम नॉन कोहेसिव कहते हैं। क्या कहते हैं, नॉन कोहेसिव सोयल कहते हैं बच्चों, ठीक है, ससंजकहीन मृदा और नॉन। अब जो ससंजन नॉन कोहेसिव सोयल है इसमें मृदा के पार्टिकल्स बड़े होते हैं, ससंजनहीन मृदा में जो पार्टिकल होते हैं वो कैसे होते हैं, छोटे पार्टिकल होते हैं। कैसे पार्टिकल होते हैं बच्चों, छोटे पार्टिकल होते हैं, ठीक है। तो अब देखिए इसमें हमें संरचना का भार, नींव के आकार तथा आकृति, नींव के प्रकार, नींव की गहराई, वाटर लेवल की कंडीशन, ठीक है, वाटर जो सेटलमेंट होता है और डेंसिटी शियर स्ट्रेंथ पे जो है वो जो सोयल है उसकी क्वालिटी इन सारी चीज़ों पे डेवलप होती है। तो उसके आधार पे ही बच्चों हम ये सिलेक्ट कर सकते हैं कि हमारी जो है कौन सी सोयल को जो है वो डिपेंड करेगी और वो किस पे जो है उस सोयल पे, उस मृदा पे हमें कौन सा फाउंडेशन देना होगा। मैंने आपको बताया दो प्रकार के फाउंडेशन, एक शैलो फाउंडेशन जिसे आप उथली नींव कहते हैं और दूसरा जो होता है क्या, डीप फाउंडेशन जिसे आप गहरी नींव देते हैं। सामान्य अगर जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर का लोड नहीं देना है और वहाँ की जो सोयल है अच्छी है, चट्टानी है, तो वहाँ पे आप उथली फाउंडेशन को प्रेफरेंस करेंगे। और जहाँ पे बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सोयल कम है और जहाँ पे स्ट्रक्चर का लोड ज़्यादा आ रहा होगा बच्चों, वहाँ पे हम किसको तरजीह देंगे, गहरी फाउंडेशन को तरजीह देते हैं। ठीक है बच्चों, तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा, उथली नींव और गहरी नींव किसे कहते हैं, ये भी टॉपिक से आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है। तो हम इसके आगे के टॉपिक पे बच्चों हम डिटेल से फाउंडेशन पे और आगे नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे। फिर जब इसको एंड कर लेते हैं फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस पे क्या बन सकता है उसको लेकर उपस्थित होंगे वीडियो। ठीक है बच्चों, तब तक आप अच्छे ढंग से पढ़ाई करते रहें। ठीक है बच्चों।